नमस्कार, ये है divyahimachaltv और आप देख रहे हैं आज दोपहर himachal। चलिए नजर डालते हैं अभी तक की बड़ी खबरों पर। पुलिस भर्ती पेपर लीक मामला, कुल्लू में युवा कांग्रेस की हड़ताल जारी। पांवटा साहिब में अभद्र टिप्पणी मामला, शांति के लिए पुलिस का फ्लैग मार्च। एचआरटीसी रिटायर्ड कर्मियों ने बोला हल्ला, मांगे न मानी तो और उग्र आंदोलन की चेतावनी। अवाह देवी में बीच बाजार टिप्पर की ब्रेक फेल और फिर ये सब हुआ। ऊना में छात्रों को प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी के लिए अभियान जोरों पर। और अब समाचार विस्तार से। Himachal Pradesh पुलिस भर्ती पेपर लीक मामला तूल पकड़ता जा रहा है। इस मामले में युवा कांग्रेस कुल्लू की अनिश्चितकालीन हड़ताल चौथे दिन भी एसपी कार्यालय के बाहर जारी रही। युवा कांग्रेस ने बताया, जिन पुलिस अधिकारियों की मिली भगत से पेपर लीक हुआ है, उन अधिकारियों पर भी जांच हो। युवा कांग्रेस के जिला अध्यक्ष वीर सिंह ठाकुर ने कहा कि पेपर लीक मामले में अब तक कोई बड़ी गिरफ्तारी नहीं हो पाई है। लापरवाही के कारण हजारों युवाओं का भविष्य खतरे में पड़ गया है। जिन युवाओं ने मेहनत कर इस परीक्षा को किया था, उन्हें परेशानियों के दौर से गुजरना पड़ रहा है। वहीं उन्होंने कहा कि प्रदेश विश्वविद्यालय में भी पेपर लीक का मामला सामने आया था, लगातार पेपर लीक हो रहे हैं। उन्होंने कहा, यह पेपर लीक सरकार है।
Himachal Pradesh विश्वविद्यालय में भी फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर के जो पेपर लीक का मामला एक महीने पहले सामने आया था, जिसके कारण सभी यूनिवर्सिटी और कॉलेजों में पेपर एक महीने देरी से चल रहे हैं, जिसके कारण सभी छात्र और छात्राएं इस पेपर लीक के मामले से परेशान हैं। जो उन लोगों ने पढ़ाया गया और तैयारी की गई थी, वे आज के समय में जो क्वेश्चन पेपर उनको आ रहे हैं, आनन फानन में इन्होंने नए क्वेश्चन उसमें जो पढ़ाए नहीं गए थे वो मतलब इस परीक्षा में आए हैं, जिससे सारे ये स्टूडेंट्स परेशान, निराश और हताश है। इस तरीके से बता।
पांवटा साहिब में शिवलिंग के बारे में अभद्र टिप्पणी करने के मामले में क्षेत्र में शांति बनाए रखने के लिए पांवटा पुलिस ने क्षेत्र में फ्लैग मार्च किया। इस दौरान पांवटा थाना के प्रभारी अशोक चौहान मौजूद रहे। इसके अलावा थाना प्रभारी अशोक चौहान ने himachal की सीमा के साथ लगती उत्तराखंड व हरियाणा की सीमा पर भी दबिश दी और वहां मौजूद पुलिस जवानों को दिशा निर्देश दिए। बता दें, इस मामले को लेकर शुक्रवार को Himachal Pradesh के डीजीपी संजय कुंडू भी धौलाकुआं आए हुए हैं और दोनों समुदाय के लोगों से शांति बनाए रखने के लिए सद्भावना संवाद बैठक कर रहे हैं। ऊर्जा मंत्री सुखराम चौधरी भी इस बैठक में मौजूद हैं व लोगों से शांति बनाए रखने की अपील कर रहे हैं। इस दौरान दोनों समुदाय के लोगों ने अपने विचार रखे।
himachal परिवहन सेवानिवृत्त कर्मचारी कल्याण संगठन ने सरकार द्वारा लंबे समय से मांगों की अनदेखी के चलते उग्र आंदोलन की चेतावनी दी है। इसी के चलते सेवानिवृत्त कर्मचारियों ने बैजनाथ में बैठक कर सरकार, परिवहन मंत्री, निगम प्रबंधन के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। इस मौके पर संगठन के प्रधान विधि सिंह, महासचिव त्रिलोक चौधरी ने कहा कि आज जबकि सेवानिवृत्त कर्मचारी 65 से 75 आयु पार कर चुके हैं, ऐसे में उन्हें अपनी पेंशन, मेडिकल भत्तों व अन्य देय भत्तों के लिए दर दर की ठोकरें खाने के लिए मजबूर होना पड़ रहा है। उन्होंने सरकार को चेताया है कि अगर यही हाल रहा तो आने वाले चुनावों में सेवानिवृत्त कर्मचारियों के 7000 परिवार इसका जवाब देंगे। उन्होंने कहा कि 29 मई को चालक यूनियन जो प्रदेश भर में 24 घंटे के लिए चक्का जाम कर रहा है, उसका भी हम समर्थन करते हैं।
तो जब उन्होंने फिर सीएम ने स्वयं एक्शन लिया तो उसके बावजूद है संगठन की बदौलत ही पूरे himachal के पेंशनरों को 19% DA और 4% IR मिला। ये सब आप लोगों की देन है। तो इस करके आप ही जो है वो महावीर हैं। अब महावीर बन के आपने जो वो आगे भी ये प्रदर्शन करना है ताकि सरकार झुके। इस वक्त HRTC में 7000 एम्प्लॉइज हैं, तो मैं माननीय मुख्यमंत्री से कह देना चाहता हूँ कि 7000 एम्प्लॉइज नहीं है, 7000 परिवार हैं। तो ये 7000 परिवार जो हैं ये सरकार की जो वो दिशा बदल सकते हैं। ये सरकार को जो है वो पूर्व इलेक्शनों से और आने वाले समय से पूर्व पहले ही इनको ये सोच लेना चाहिए, क्योंकि सरकार कहती है कि कर्मचारी जो हैं वो रीढ़ की हड्डी है। तो हम कर्मचारियों ने भी अपने जवानी के दिन जो थे वो इस HRTC को सीजन में लगा दिए। जब बुढ़ापा आया तो हमें सड़कों के ऊपर दर दर भटकना पड़ रहा है। सरकार ने मजबूर कर दिया है। आज दिन तक पेपरों में जो भी समाचार आते हैं उसके बारे में ना तो परिवहन मंत्री की ओर से और ना तो मुख्यमंत्री की ओर से हमारे भाइयों के बारे में कोई भी शब्द जो है वो हक में जो है वो नहीं किए जाते हैं कि नहीं हम भी कुछ कर रहे हैं। पे स्केल की बात है, कई ऐसे डिपार्टमेंट है उनको पे स्केल जो था वो न्यू मिल गया, लेकिन हम तो ये सोचते हैं कि पता नहीं कब साल के बाद मिलेगा, 2 साल के बाद मिलेगा। ये सरकार की ये पुरातन प्राचीन सोच है।
अवाह देवी बाजार में शुक्रवार दोपहर उस समय बड़ा हादसा होते होते टल गया जब ब्रेक फेल हो जाने से बजरी से लोड एक टिप्पर दुकान की दीवार से जा टकराया। ऐसे में टिप्पर की चपेट में एक कार भी आ गई। वहीं बाजार की तरफ जा रही एक युवती भी इस हादसे में घायल हुई है। स्थानीय लोगों ने कहा कि दुकानों के बाहर दिन भर गाड़ियां नो पार्किंग जोन में खड़ी रहती हैं और यहां हमेशा जाम की स्थिति बनी रहती है। इस घटना के बाद उक्त लोगों ने पुलिस व प्रशासन से उचित कार्रवाई अमल में लाई जाने की मांग उठाई है।
ऊना के सरकारी स्कूलों के मेधावी छात्रों को प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए तैयार करने के लिए जिला प्रशासन और डाइट संस्थान ने सुपर 50 अभियान के तहत अगले चरण की तैयारी शुरू कर दी है। शुक्रवार सुबह बीआरसी भवन में एडीसी डॉक्टर अमित शर्मा की अगुवाई में शिक्षा विभाग के उच्च अधिकारियों, विभिन्न स्कूलों के प्रभारियों और अध्यापकों के साथ अहम बैठक हुई। सुपर 50 अभियान के तहत इस बार 75 स्टूडेंट्स को प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए तैयार करने का प्लान तैयार किया गया है। इसके अतिरिक्त नीट, जेई, आईआईटी के साथ ही लॉ एंट्रेंस के लिए भी छात्र छात्राओं को कोचिंग उपलब्ध करवाने पर विचार मंथन किया जा रहा है।
नमस्कार जी। आज सभी BPOs, cluster in charge, block elementary education officers जो हैं ऊना ज़िला के, उनको डाइट के माध्यम से बुलाया गया है और समग्र शिक्षा की जो मासिक हमारा रिव्यू होता है उसके बारे में चर्चा की जा रही है। अब समग्र शिक्षा के तहत जो भी हमारी प्रोग्रेस है उसको डिफरेंट डिफरेंट KPIs में बांटा गया है, की परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स। तो उनमें जो हमारी परफॉर्मेंस है ऊना ज़िला की, वो हम कहाँ स्टैंड करते हैं और कैसे उसको इम्प्रूव किया जाए ताकि ऊना एज सच सबसे बेटर पोजीशन पे रहे, उसके बारे में डिस्कस किया जा रहा है। इसी के साथ जो हमारा ऊना सुपर 50 का कार्यक्रम चलाया जा रहा है, जिला प्रशासन, प्रिंसिपल डाइट ऊना और जिला परिषद के थ्रू और माता चिंतपूर्णी टेम्पल ट्रस्ट के थ्रू जो कार्यक्रम चलाया जा रहा है, उससे संबंधित जो नए सेशन में हम क्या चेंजेस करने वाले हैं, क्या मतलब जो अभी इस बार एग्ज़ाम होगा उसका 10th के बोर्ड रिजल्ट्स के आसपास, तो उसके लिए भी क्या रणनीति रहेगी उसके बारे में भी चर्चा की जाएगी। उसमें इस वर्ष हम यही सोच रहे हैं कि नीट और IIT, JEE के अलावा हम इस बार लॉ का जो कॉमन लॉ एंट्रेंस टेस्ट होता है, क्लैट होता है, उसके लिए हम बच्चों को कोचिंग देंगे। हम ये चाह रहे हैं कि इस बार 15 बच्चे जो हम क्लैट के लिए भी प्रिपेयर करें, तो उससे संबंधित हमारी क्या रणनीति रहेगी और कैसे उसका एग्ज़ाम कंडक्ट करना है, उससे संबंधित भी इस वर्कशॉप में, इस मीटिंग में चर्चा की जाएगी। Thank you.